हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी स्प्रिंग की सीरीज़ में। तो आज का टॉपिक होने वाला है डिपेंडेंसी इंजेक्शन। ठीक है, तो Dependency Injection समझने से पहले हमको पता होना चाहिए कि भाई कपलिंग क्या होती है। तो भाई देखो, कपलिंग का मतलब है मेरे पास कोई भी दो एंटिटी है, ये आपस में कैसे डिपेंडेंट हैं। ठीक है, तो कपलिंग का मतलब है degree of dependencies between two entities. ठीक है, अब मैं अगर बोलूँ कि इन दोनों के बीच की जो डिपेंडेंसी है वो बहुत ही ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि ये दोनों एंटिटीज़ हैं, ये आपस में टाइटली कपल्ड हैं। उसी तरीके से अगर इन दोनों के बीच की जो डिपेंडेंसी है वो बहुत कम है, तो मैं बोलूँगा कि भाई दे आर लूजली कपल्ड। ठीक है, तो भाई अभी एक एग्जांपल ले लेते हैं रियल लाइफ का, इसको जावा के साथ रिलेट मत करना, बस समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ। फॉर एग्जांपल एक ह्यूमन बीइंग है, वो ऑक्सीजन और पानी के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, तो क्या मैं बोल सकता हूँ ना, human is tightly coupled to water and oxygen. उसी तरीके से एक ह्यूमन है, उसके पास अपना घर है या नहीं है, अगर है तो ठीक है, नहीं है तो वो होटल में भी रह सकता है। तो यहाँ मैं बोल सकता हूँ human is loosely coupled to house because he can stay in hotel too, right. अब हम बात करते हैं जावा पॉइंट ऑफ व्यू की। तो एक छोटा सा हम केस बना के चलते हैं। तो देखो यार, मेरे पास था ट्रैवलर, उसको जाना था शिमला। तो भाई शिमला जाने के लिए उसने पहले सोचा कि मैं कार से जाऊँगा। तो देखो यार, यहाँ पे जो मेरा ट्रैवलर है वो क्या है, वो है डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट। ये किसके ऊपर डिपेंडेंट है, ये कार के ऊपर डिपेंडेंट है, तो मेरा कार क्या हो गया, डिपेंडेंसी ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब हम दोनों को एक बार कोड करके देख लेते हैं। अगर मैं टाइटली कपल्ड में कैसा कोड करूँगा और लूजली कपल्ड में कैसा कोड करूँगा। ठीक है, तो मैं बना लेता हूँ एक सिंपल जावा प्रोजेक्ट। ओके, तो जावा प्रोजेक्ट बना लिया है, इसका मैं नाम रख देता हूँ। पहले मैं करूँगा टाइटल टाइट कपल। ठीक है, तो इसका टाइट कपलिंग का एग्जांपल कर लेंगे पहले, डोंट क्रिएट नो। चलो तो ठीक है भाई, इसके अंदर पहली फाइल बना लेते हैं। So the file is traveller, yes okay आ गया। तो देखो भाई, ट्रैवलर जो था वो क्या था, मेरा डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो मैं लिख देता हूँ डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट। उसी तरीके से जो मेरी कार थी वो क्या था, डिपेंडेंसी ऑब्जेक्ट। तो मैं क्लास बना लेता हूँ, क्लास कार, ये क्या था मेरा dependency object, dependency object, right. अब मैं बोलता हूँ कि भाई ये दोनों आपस में टाइटली कपल्ड हैं। इसका मतलब क्या है कि ट्रैवलर के अंदर मैंने हार्ड कोड कर रखा है कार के ऑब्जेक्ट को, मतलब ये क्या किया हुआ मैंने यहाँ पे हार्ड कोडेड। तो भाई यही होता है टाइटली कपल्ड। ठीक है, चलो अभी काम करते हैं, इसको पूरा एग्जाम्पल करते हैं, फिर और अच्छे से समझ आएगा। तो लेट्स से यहाँ पे एक फंक्शन पड़ा हुआ था पब्लिक वाइड स्टार्ट, जो बोल रहा था कि भाई ट्रिप को स्टार्ट कर दो।
तो ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा start trip by car, nice. ठीक है, तो चलो यहाँ पे इसको एक बार रन करके देख लेते हैं मेन मेथड। और ठीक है, ये स्टैटिक है तो इसको मेरे को स्टैटिक बनाना पड़ेगा। ओके, तो चलो सी डॉट मैंने स्टार्ट को कॉल किया, तो देखो इसको एक बार रन करते हैं, इसको एक बार मैं बड़ा कर देता हूँ, एक बार फिर से रन कर लेते हैं। तो देखो ये बोल रहा है स्टार्ट ट्रिप बाय कार, तो यार यहाँ पे ये पूरा सही है। अब क्या हुआ कि जो हमारा ट्रैवलर था भाई, उसने बोला मेरे को कार से नहीं जाना है, मेरे को ट्रक से जाना है या मेरे को बाइक से जाना है, ठीक है। बट यहाँ पे हमारा जो ट्रैवलर था भाई, ये क्या था, टाइटली कपल्ड था कार के साथ, क्योंकि यहाँ पे मैंने इसको हार्ड कोड किया हुआ था। ऑब्वियसली अब मेरा यहाँ पे तो चेंज आना ही आना है, क्योंकि अब इंस्टेड ऑफ कार मेरे को यहाँ पे बाइक या मेरे को ट्रक का ऑब्जेक्ट लिखना पड़ेगा। उसी तरीके से मेरा यहाँ भी मेरा चेंज आएगा, या तो मैं इसको चेंज करूँगा बाइक पे या एक सेपरेट क्लास बनाऊँगा, ठीक है। तो एक सेपरेट क्लास बना लेते हैं, चलो ये भी देख लेते हैं। तो मैंने लिखा भाई क्लास बाइक, और मैंने क्या किया, ये सेम फंक्शन को कॉपी करके यहाँ पे लिख दिया, and this time I am travelling by bike. चलो, बट ये यहाँ पे तो मेरे को चेंज करना ही पड़ेगा, instead of car now I am going with bike. तो static bike b equal to new bike, ठीक है। ओके, इसको कमेंट हटा देते हैं एंड यहाँ पे मैं कर देता हूँ बी डॉट स्टार्ट, ठीक है। एक बार इसको रन करते हैं। अब ये बोल रहा है भाई ट्रिप स्टार्ट बाय बाइक। उसी तरीके से भाई इसका फिर से मूड स्विंग हुआ है। अब ये मुझे बोल रहा है कि मेरे को बाइक से नहीं, मेरे को ट्रक से जाना है। तो भाई फिर से मेरे को यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा और एक क्लास बनानी पड़ेगी ऊपर। तो भाई ऐसे अगर बार बार उसके मूड स्विंग होते रहे तो कितनी बार आप चेंज करोगे अपने कोड को। तो भाई ये दिक्कत आती है टाइटली कपल्ड में, क्योंकि यहाँ पे हमने हार्ड कोडेड करके रखा हुआ है पूरे इसको, हर एक जो डिपेंडेंसी वाला ऑब्जेक्ट है उसको हमने हार्ड कोड करके रखा हुआ है। तो ये गलत प्रैक्टिस है, ठीक है। तो मुझे लगता है आपको टाइटली कपल्ड का मतलब, कपलिंग का मतलब और एग्जाम्पल तो आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब हम इसी को कन्वर्ट कर देते हैं लूसली कपल्ड को, लूसली कपलिंग देख लेते हैं। तो भाई देखो यार, डिपेंडेंसी ऑब्जेक्ट तो अभी भी कार और मैं बाइक ही लेके चल रहा हूँ, बस थोड़ा सा चेंज क्या करेंगे, यहाँ पे पहले मैं हार्ड कोड दे रहा था ऑब्जेक्ट, बट इस बार क्या करेंगे, हार्ड कोड नहीं करना है। तो मैं एक इंटरफेस बना ले रहा हूँ, तो इंटरफेस का नाम रख रहा हूँ व्हीकल। ओके, ऑब्वियसली यहाँ पे एक हमारा एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन होगा, तो मैंने बनाया पब्लिक वाइड स्टार्ट। ओके, अब क्या करते हैं, मेरा जो क्लास और जो मेरा बाइक है ये इम्प्लीमेंट करेगा इस व्हीकल को, इम्प्लीमेंट करेगा व्हीकल को। ये आपको समझ आ जाएगा मैं क्यों इम्प्लीमेंट करवा रहा हूँ। ओके, यहाँ पे भी आ जाएगा इम्प्लीमेंट व्हीकल को, ठीक है। इसने इम्प्लीमेंट किया और जो अनइम्प्लीमेंटेड मेथड था उसको बॉडी दे दी, इसलिए मैंने यहाँ पे स्टार्ट रखा हुआ था, ठीक है। तो देखो इसको भी हटा देते हैं। अब पहले क्या करता था, जब मैं टाइटली कपल्ड की बात कर रहा था, मैं यहाँ पे लिख रहा था भाई car C equal to new car, है ना, हार्ड कोडेड कर रहा था। बट अब इंस्टेड ऑफ हार्ड कोडिंग मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ना इंटरफेस का रेफरेंस रख लेता हूँ। तो मैंने भाई इंटरफेस का रेफरेंस रख लिया, ठीक है। इसको मैं स्टैटिक कर दे रहा हूँ। अब क्या है, क्या है, मैं एक बार वी में अगर मेरे को कार से जाना पड़ेगा तो वी में मैं कुछ इस, इस तरीके वाली वैल्यू पास कर दूंगा। उसी तरीके से अगर मेरे को बाइक में जाना होगा तो मैं क्या करूँगा, बाइक वाली यहाँ पे वैल्यू भेज दूंगा, ठीक है। तो ये भी देख लेते हैं। अब वी को मेरे को सेट करना है तो मैं यहाँ पे एक सेटर फंक्शन बना लेता हूँ। तो पब्लिक वॉइड सेट व्हीकल, ठीक है, यहाँ पे आएगा व्हीकल वी, ठीक है, and this dot V equal to V. तो ये यहाँ पे सेट हो गया। चलो दो सेकंड थोड़ा ऊपर ले आते हैं इसको। तो चलो दोस्तों अब बताओ आपको पहले किससे जाना है आपको। चलो पहले आपको हमको बाइक से ले चलते हैं। तो देखो अब मेरा कोई चेंज नहीं आने वाला। Traveller T equal to new traveller, right, T dot, सबसे पहले व्हीकल को सेट कर लेते हैं। यहाँ पे बस आप पास कर दो, न्यू बाइक पास कर दी, एंड वी डॉट ट्रिप को स्टार्ट कर दो। चलो भाई, तो यहाँ पे आ गया स्टार्ट बाय बाइक। उसी तरीके से अगर आपको कार से जाना है, अब यहाँ पे कार वाला पास कर दो ऑब्जेक्ट एंड आप स्टार्ट करो। अभी जो हमारी ट्रिप है वो कार से स्टार्ट हो गई। तो देखो यार यहाँ पे हमने हार्ड कोडेड पूरा कोड हटा दिया और डायनेमिक लिख ली। हम यहाँ पे जो पास करेंगे उसके हिसाब से ये कोड चलेगा, ठीक है। तो ये है भाई आपका लूज कपलिंग का कंसेप्ट। उसी तरीके से हम वापस आ जाते हैं अपने स्लाइड्स पे। तो देखो मैंने आपको यही समझाया था कि जो मेरा ट्रैवलर था वो था डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट। ये किसके ऊपर डिपेंडेंट था? ये था bus, sorry car, truck and bike. तो ये थी मेरी डिपेंडेंसीज। अगर अब मैं बात करूँ स्प्रिंग डिपेंडेंसी इंजेक्शन की, तो ये भी यही बोलता है कि जितनी भी हमारी डिपेंडेंसीज थी उनका ऑब्जेक्ट बनाकर हमारे डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट के अंदर इंजेक्ट कर दो। सिंपल भाषा में बोलूँ, जितनी भी डिपेंडेंसीज है उनका ऑब्जेक्ट बनाओ, ठीक है। ऑब्वियसली स्प्रिंग बनाएगा और कंसेप्ट यूज़ करेगा आईओसी का, इन्वर्जन ऑफ कंट्रोल का, खुद से, क्योंकि हमको न्यू कीवर्ड हमको यूज़ नहीं करना है। तो स्प्रिंग क्या करेगा, आईओसी वाला जो कंसेप्ट है उसको यूज़ करेगा और इनके ऑब्जेक्ट्स बनाएगा और ये ऑब्जेक्ट्स बनाकर किसको दे देगा, डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट को।
तो एक बार फिर से देख लेते हैं, जितनी मेरी डिपेंडेंसीज थी सब ऑब्जेक्ट उनके ऑब्जेक्ट बने और डिपेंडेंट ऑब्जेक्ट के अंदर इंजेक्ट हो गए। तो ये मतलब है भाई स्प्रिंग Dependency Injection का। वैसे भी हम अगली वाली वीडियो पे इसको एग्जांपल के साथ करेंगे और एक बार फिर से मैं थोड़ा गो थ्रू करूँगा इसकी डेफिनेशंस को। तो मुझे लगता है कि आपको ये समझ आ गया होगा, अभी बेसिक छोटा-छोटा मोटा आपको आइडिया मिल गया होगा। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.